प्रेज द लॉर्ड एवरीवन, कैसे आप सभी? मैं हूं पास्टर अभिनव और आज का क्वेश्चन है, क्या यीशु और शैतान आपस में भाई हैं? नहीं, यीशु और शैतान आपस में एक दूसरे के भाई नहीं है। यीशु परमेश्वर है और शैतान उनकी रचनाओं में से एक है। यीशु और शैतान आपस में एक दूसरे के भाई बिल्कुल नहीं है, बल्कि ये एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं। जितना रात दिन से अलग है और दिन रात से अलग है, उतना ही यीशु शैतान से अलग है। यीशु परमेश्वर का देहधारी, शाश्वतकालीन और सर्वज्ञानी और सर्वसामर्थी है, जबकि शैतान शैतान स्वर्ग से नीचे गिराया गया एक स्वर्गदूत है जो परमेश्वर के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए परमेश्वर के द्वारा रचा गया था। यह झूठी शिक्षा कि यीशु और शैतान आपस में आत्मिक भाई हैं, मॉर्मनवादी यानी कि लेटर द सेंट्स के द्वारा फैलाई हुई एक झूठी शिक्षाओं में से एक है और कुछ सीमा तक यहोवा के साक्षी यानी कि यहोवा विटनेस वालों ने भी इसे फैलाया है। इन दोनों समूहों को उचित रूप से झूठी शिक्षा देने वाली कलीसियाओं के रूप में चिन्हित किया गया है, क्योंकि वे उन मसीही विश्वास के धर्म सिद्धांतों को अस्वीकार कर देते हैं जो बहुत ही ज्यादा मसीही जीवन के लिए आवश्यक होते हैं। यद्यपि वे मसीही विश्वास के शब्दों जैसे कि यीशु, परमेश्वर और उद्धार का प्रयोग करते हैं, लेकिन फिर भी उनके पास सबसे मूल और आवश्यक मसीही सिद्धांतों के ऊपर झूठी शिक्षाओं आधारित विचार और दृष्टिकोण पाया जाता है। एक बात याद रखना कि बहुत से मार्मन अनुयायी आपको आज दृढ़ता के साथ ये इनकार करते हुए मिलेंगे कि यीशु और शैतान आपस में एक दूसरे के भाई हैं, लेकिन फिर भी उनकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो उसकी जो नींव है वो यही विश्वास करती है कि यीशु और शैतान में आपसी कोई संबंध है, ये आत्मिक संबंधी हैं और ये दोनों आत्मिक भाई हैं। मार्मनवादियों ने पवित्र शास्त्र के वचनों को गलत ढंग से समझा और पवित्र शास्त्र को पूरी तरह से विकृत कर दिया है। साथ ही उन्होंने बाइबल से बाहर जो शिक्षाएं थीं, जो अलग से शिक्षाएं थी, उनको उन्होंने आधिकारिक रूप से स्वीकार कर लिया। सीधे शब्दों में कहूं तो आप बाइबल की व्याख्या शुद्ध व्याख्या शास्त्र आधारित सिद्धांतों का उपयोग करके नहीं कर सकते हैं और इस विचार तक नहीं पहुंच सकते हैं कि यीशु और शैतान एक दूसरे के आत्मिक भाई हैं। पवित्र शास्त्र स्पष्ट है कि यीशु पूरी तरह से परमेश्वर है, वह किसी भी रीति से परमेश्वर से कुछ भी कम नहीं है, जैसा कि मार्मन या अन्य संप्रदाय वाले मानते हैं। साथ ही पवित्र शास्त्र स्पष्ट है कि ईश्वर अपनी सृष्टि के ऊपर श्रेष्ठ है, जिसका अर्थ है कि सृष्टिकर्ता मसीह और शैतान की सृष्टि के मध्य में किसी भी तरह की कोई तुलना नहीं हो सकती है।
मारमनवादियों की मान्यता है कि स्वर्गीय पिता की बहुत सारी पत्नियां हैं और यीशु मसीह उन कई पत्नियों में से किसी एक के द्वारा उत्पन्न की गई पहली आत्मिक संतान थी। यीशु को एक सच्चे परमेश्वर के रूप में स्वीकार करने की अपेक्षा वे यह विश्वास करते हैं कि जैसे वह परमेश्वर बन गया उसी प्रकार वे भी एक दिन परमेश्वर बन जाएंगे। मॉर्मन के धर्म सिद्धांत के अनुसार परमेश्वर के आत्मिक बच्चों में से यीशु शैतान या लूसीफर से पहले अस्तित्व में था और शैतान या लूसीफर परमेश्वर का दूसरा पुत्र और यीशु का आत्मिक भाई था। उनकी प्रॉब्लम कहां से शुरू होती है? कुलुस्सियों अध्याय एक वचन पंद्रह उन्होंने लिया, जिसे उन्होंने गलत ढंग से समझ लिया। उन्होंने अपनी बात को सिद्ध करने के लिए उन्होंने मूल पाठ को लिया और उसका प्रयोग इस प्रकार उन्होंने किया। यह लिखा गया है, वह तो अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलोठा है। बाइबल में ऐसा दिया गया है। अब उन्होंने यहाँ पर जो पहलोठा शब्द है उसको ले लिया और उसका मतलब उन्होंने निकाला कि जब पहलोठा शब्द प्रयोग हुआ तो दूसरा भी होगा, तो उन्होंने दूसरे को शैतान समझ लिया और वहां से उन्होंने यह सिद्ध कर दिया कि यीशु और शैतान आपस में भाई हैं। अब मारमनवादियों ने यहाँ पर वचन जो सोलह है उसको अनदेखा कर दिया, जहां पर हम यह देखते हैं क्योंकि लिखा है क्योंकि उसी में यानी कि मसीह में सारी वस्तुओं की सृष्टि हुई, स्वर्ग की हो या पृथ्वी की, देखी या अनदेखी, क्या सिंहासन, क्या प्रभुताएं, क्या प्रधानताएं, क्या अधिकार, सारी वस्तुएं उसी के द्वारा और उसी के लिए सृजी गई हैं। अब यहाँ सारी वस्तुओं में सिंहासन आता है, प्रभुताएं, अधिकार या सामर्थ्य, जिसमें शैतान और उसकी दुष्टात्माएं भी सम्मिलित होती हैं, आती हैं। अब कोई व्यक्ति यह विश्वास करता है कि यीशु और शैतान आत्मिक भाई हैं, तो वह व्यक्ति पवित्र शास्त्र की स्पष्ट शिक्षा को पूरी तरह से इनकार कर चुका है। पवित्र शास्त्र पूरी रीति से यह स्पष्ट रूप से बताती है कि यीशु मसीह ही था जिसने सभी वस्तुओं को रचा था। और पवित्र शास्त्र यह भी बताता है कि यीशु मसीह त्रिएक परमेश्वरत्व के दूसरे व्यक्ति के रूप में पूरी तरह से पूर्ण और विशेष परमेश्वर है। यीशु ने पवित्र शास्त्र के कई अंशों में स्वयं को परमेश्वर होने का दावा किया है। यूहन्ना अध्याय दस वचन तीस में यीशु स्पष्ट रूप से ऐसा कहता है कि मैं और पिता एक हैं। यहाँ पर यीशु परमेश्वर से कम होने का दावा नहीं कर रहा है, वह घोषणा कर रहा है कि वह पूरी तरह से परमेश्वर था। यूहन्ना अध्याय एक वचन एक से पांच में यह स्पष्ट है कि यीशु सृजा हुआ नहीं था और उसने स्वयं सभी वस्तुओं को रचा था।
यूहन्ना अध्याय एक वचन एक से पांच में हम पढ़ते हैं और जहां पर यह पूरी तरह से स्पष्ट हो जाता है कि यीशु मसीह सिरजा हुआ नहीं था, बल्कि सारी वस्तुएं उसके द्वारा सिरजी गई हैं, वह रचयिता था। और वचन साफ साफ कहता है कि सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ और जो कुछ उत्पन्न हुआ उसमें से कोई भी वस्तु उसके बिना उत्पन्न नहीं हुई। यूहन्ना अध्याय एक वचन तीन के इस अंश को आप पढ़ सकते हैं। अब इससे अधिक स्पष्ट और क्या हो सकता है? सभी वस्तुओं का अर्थ मतलब इसमें शैतान भी सम्मिलित है, जो एक स्वर्गदूत के रूप में उसके ही द्वारा अन्य स्वर्गदूतों और दुष्टात्माओं की तरह रचा गया था। पवित्र शास्त्र शैतान को स्वर्ग से नीचे गिराए हुए दूत के रूप में वर्णित करता है, जिसने परमेश्वर और यीशु के परमेश्वर होने के विरुद्ध विद्रोह किया था। उसने यह मानने से इनकार कर दिया था कि यीशु परमेश्वर है। शैतान और यीशु के मध्य एकमात्र एक ही संबंध है, शैतान सृष्टि है और यीशु सृष्टि करता है। मॉर्मनवादियों की तरह यहोवा के साक्षी भी यह शिक्षा देते हैं कि यीशु और शैतान आपस में आत्मिक भाई हैं। अब कुछ मॉर्मनवादी और यहोवा के साक्षी यानी jehowa witness वाले लोग भी इस शिक्षा से दूर रहने की कोशिश करते हैं, क्योंकि ये जो कुछ बाइबल कहती है वह पूर्ण रूप से उसके विरोध में है। फिर भी यह वही शिक्षा है जिससे यह संगठन विश्वास करते हैं और यह उनकी नींव है और उनके यह आधिकारिक धर्म सिद्धांत का अंश भी है। मॉर्मनवादी विश्वास करते हैं कि न केवल यीशु और लूसीफर एलोहीम के आत्मिक बच्चे थे, परंतु यह भी विश्वास करते हैं कि मनुष्य भी परमेश्वर के आत्मिक बच्चों के रूप में ही है। दूसरे शब्दों में उनका यह विश्वास है कि परमेश्वर, स्वर्गदूत और मनुष्य एक ही प्रजाति है, एक ही अंश है और एक ही बड़ा परिवार है। यही कारण है कि उनकी मान्यता है कि वे स्वयं एक दिन परमेश्वर बन जाएंगे। जितना कि यीशु परमेश्वर है, जितना कि पवित्र आत्मा परमेश्वर है, उतना ही मनुष्य परमेश्वर बन जाएगा। परमेश्वर और उनकी सृष्टि के मध्य पवित्र शास्त्र स्पष्ट रूप से भिन्नता दर्शाती है, लेकिन वे ये विश्वास करते हैं कि वे स्वयं एक दिन परमेश्वर बन जाएंगे क्योंकि वो उनके आत्मिक बच्चे हैं। इसमें कोई संदेह नहीं है कि यह वही पुरानी झूठी शिक्षा है जो अदन की वाटिका से शैतान हमसे कहता चला आ रहा है। उत्पत्ति अध्याय एक वचन पंद्रह में आप पढ़ सकते हो। वहां से स्पष्ट हो जाता है कि परमेश्वर के सिंहासन को हड़पने की इच्छा लोगों के मनों में हमेशा से रहती है और वह केंद्रीय स्थान में रहती है। मतलब उसकी फर्स्ट प्रायोरिटी यह रहती है कहीं ना कहीं कि वह परमेश्वर के तुल्य हो जाए, उसके पास शक्तियां हो जाए, उसके पास ताकत हो जाए, अधिकार हो जाए और वह परमेश्वर के सिंहासन को हथिया ले। ऐसा उसके अंदर पाया जाता है क्योंकि शैतान उनके अंदर यह रख रहा है। मत्ती अध्याय सोलह वचन पंद्रह में यीशु एक महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है कि तुम मुझसे क्या कहते हो कि मैं कौन हूं? बाइबल में यह एक ऐसा प्रश्न है जो आपके मोक्ष के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, जिसके उत्तर में मॉर्मनवादी और यहोवा के साक्षी गलत हैं। उनका उत्तर यह होता है कि यीशु शैतान का आत्मिक भाई है, वह गलत हैं। यीशु परमेश्वर का पुत्र है और उसमें ईश्वर की परिपूर्णता सदेह वास करती है। कुलस्सियों अध्याय दो वचन नौ में आप स्पष्ट रूप से इसे पढ़ सकते हैं। उसने शैतान की सृष्टि की है और एक दिन प्रकाशित वाक्य ऐसा बताता है कि वह आग के कुंड में डाल देगा, क्योंकि वह परमेश्वर के विरुद्ध विद्रोह के लिए केवल दंड का ही पात्र है। बड़ी दुख की बात यह है कि जिन्होंने शैतान के इस झूठ का अनुसरण किया है, उन्हें न्याय के दिन शैतान और उसकी दुष्ट आत्माओं के साथ में आग की झील में डाल दिया जाएगा। मॉर्मन और यहोवा के साक्षी यानी कि jehowa witness वालों के ईश्वर वह परमेश्वर नहीं है जिसने स्वयं को पवित्र शास्त्र में प्रकट किया है, वो कोई और ही परमेश्वर है जिसको वो फॉलो करते हैं। जब तक मॉर्मनवादी और यहोवा के साक्षी जैसे जो फॉलो करने वाली और कलीसियाएं हैं, ये सब लोग जब तक एक सच्चे परमेश्वर को नहीं पहचानते और उसकी आराधना नहीं करते, उनके लिए मुक्ति की कोई आशा नहीं है। उनको पश्चाताप करना होगा, उनको एक सच्चे ईश्वर को पहचानना होगा, उसकी आराधना करनी होगी, उसको दंडवत करना होगा और अपने पापों से पूरी तरह से तौबा करना होगा, तब जाकर कहीं उन्हें मुक्ति होगी। अन्यथा ऐसे लोगों को और इन्हें फॉलो करने वाले लोगों को भी कभी मुक्ति नहीं मिलेगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और लोगों को झूठी शिक्षाओं से बचाने के लिए इस शिक्षा को सभी लोगों के पास शेयर कर दें। और इस प्रकार की और वीडियो पाने के लिए हमारे सभी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक जरूर करें। प्रभु आपके साथ और God bless all of you.